Hello Everyone, Welcome to our Channel, Target StudyPoint, मैंने ही आपान्डे, तो ये nomenclature topic चल रहे हैं, तो nomenclature में ये आपके alcohols के nomenclature, मतलब जो alcohol होते हैं, alcohol का नामकरण है, हमें IUPAC system के through करना है, तो alcohol का नामकरण करने के लिए तो alcohol का नामकरण करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि alcohol का functional group क्या हो हम पाता थे तो जो कि मैंने आपको सटार्टिंग में ही जो फंच्शनल ग्रूप एक वीडियो में मैंने आपको सारे जितने भी हैं वो बताई तो जो एल्खोहल होते हैं उनका फंच्शनल ग्रूप to जो है जिसको हम represent करते हैं OH से मतलब जब bond के साथ में OH लगा होता है तो हम समझ जाते हैं कि यह alcohol family का है hydrocarbon है तो alcohol के लिए इसको आपको याद रखना है कि OH लगाते हैं यहाँ पर alcohol के लिए जो suffix use किया जाता है suffix मतलब अनुलग न वो all use किया जाता है मतलब नाम के end में जो alcan होते है alcan के नाम के end में all लग जाता है तो जब iupac नाम लगते है इनका तो alcohol का तो iupac नेम जो इनका iupac नेम है वो हो जाता है alcanol alcanol और alcan की spelling आपको पता होगी कि alcan की spelling a-l-k-a-n-e होती है तो last का e replace करके यहाँ पे all लग जाता है तो alcan की जगह इनका नाम जो है वो alcanol बन जाता है तो यह इनका iupac नेम है तो आपको ध्यान रखना है कि alcohol का functional group जो है वो oh है यानि की जब hydrocarbon की जो chain होती है carbon की chain होती है अगर उसमें oh h लगा हुआ है यानि की वो alcohol का है और इसका जो suffix यानि की अनुलगन जो की last में नाम के जोड़ा जाता है वो all होता है तो इस हिसाब से इसका नाम जो iupac नाम है वो alcanol हो जाता है और इनका जो general formula है general formula वो cn h2n plus 1oh होता है तो alcohol का नाम करण हम किस तरीके से करते हैं वो हम आपको बताते हैं example बताते हैं जैसे for example पहले छोटा example ही ले ले लेते हैं example दिया हुआ है CH2 sorry CH3 CH2 OH तो यहाँ पर देख रहे हैं आपकी alcohol लगा हुआ है यानि कि यह तो समझ में आ गया है कि यह alcohol का है और दो carbon atom है दो carbon atom का मतलब कि यह ethane है ठेक है तो ethane के साथ में all लगा हुआ है यानि कि इसका नाम क्या हो जाएगा इθhe-null तो इसका नाम जो है इथे-null हो जाएगा क्योंकि यह पर दो carbon atom के साथ में alcohol लगा हुआ है तो अकर alcohol नहीं लगा होता है तो simply इसका नाम ethane होता लेकिन यहां पर alcohol लगा हुआ तो इसलिए इसका नाम जो है नाम के end में एथेन के साथ में all लग गया हुआ है तो इथे नौल हो जाएगा इसलिए तरीके से पाल लिया एक्जामपल दिया हुआ है CS3, CH, OH, CS2, CS3 यह एक्जामपल दिया हुआ है तो यहां पर आप देख रहे हैं कि alcohol group जो है वो एक side chain की तरह दिया हुआ तो side chain वाला आपको rule मैंने पिछले वीडियो में ही सभी बता दिये हैं तो यहां पर alcohol side chain की तरह है और carbon chain जो longest carbon chain है वो सीधी chain दी हुई है तो यहां पर अगर हम इधर side से numbering करेंगे तो यहां पर 1, 2, 3, 3 number पर alcohol आएगा लेकिन अगर हम इधर से करेंगे तो 2 number पर आएगा तो हमें numbering उधर से करनी है जिधर से alcohol पास में पढ़ रहा है तो 1, 2, 3, 4 तो यहां पर दूसरी position में है alcohol और यहां पर parent token क्या है चार carbon atom का यानि की butane तो इसका नाम क्या हो जाएगा butane आपको ध्यान रखना है कि last की e नहीं लिखनी है दूसरी position पर लगा हुआ है alcohol butane to all इसका नाम हो जाएगा butane to all या फिर हम simply to butanol भी लिख सकते हैं इसको ठीक है तो यह था अब इसी तरीके से यहां पर एक position पर दिया है अब मालिया different position पर दिया हुआ है alcohol group CS3 CHOH CS3 यहां पर यह दिया हुआ है तो यहां पर देखने numbering करने का rule जो है दूनों तरफ सही same ही रहेगा यहां उदर से करें यहां उदर से बात देखिए तो 1,2,3,4 तो यहां पर देखने आप दो position पर alcohol लगे हुए है और जो parent telkin है वो है butane यानि की 4 carbon atom की chain है तो इसलिए इसका नाम जो है butane और जिस जिस position पर alcohol लगा हुए है तो 2 में लगा हुए है और 3 में लगा हुए है 2,3 दो लगे हुए है इसलिए diol तीन जगे लगा हुए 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 CHOH CH2OH यह example जो है paper में भी एक बार पी उच्छा जाच चुका है तो इसलिए मैंने बता दिया आपको तो यहाँ पे देख रहे हैं कि आप carbon chain जो है 6 carbon की chain और सम में ही alcohol लगे हुए है तो numbering का भी rule सेम रहेगा इधर से करे या इधर से करे बाते किए तो 1,2,3,4,5,6 6 होगा है तो 6 का मतलब जो parent token है वो क्या हो जाएंगे hexane ठेक है अब जिस position पे लगे हुए alcohol उन सारी position को लिखेंगे तो 1 से लेके 6 तक सारी position लिखेंगे 1,2,3,4,5,6 तो 6 जगह लगे हुए है तो 6 के लिए लिखते हैं hexa तो hexane 1,2,3,4,5,6 hexa all लिखतेंगे ये इसका नाम हो जाएगा इसी तरीके से माल लिया सिर्फ एक एक्जामपल और बता देते हूँ CH2 OH CH2 ये example दिया हुआ है यहाँ पे भी आप numbering अगर इधर से करेंगे तो ये दूर पड़ेगा मलत दोनों का sum जो है वो ज़्यादा आएगा और अगर इधर से करेंगे तो दोनों का sum उसके compare में कम आएगा तो numbering हम इधर से करेंगे 1,2,3,4 तो सबसे पहले क्या? पेरेंट अलकेन का नाम लखना है ब्यूटेन वन पोजीशन पर लगा हुआ है अलकोहल 1,3 डाई अल तो जितनी भी पोजीशन पर लगे हुए है अलकोहल उतने अलकोहल को count करके अल लगाएंगे और हमेशा याद रखिए कि जो अलकोहल है उनको हम suffix की तरह यानि की नाम के end में लगाते हैं क्योंकि यह जो अलकोहल है, eldehyde है, carboxylic group है ketone group है यह main functional group होते हैं जो sub functional group होते हैं उनको हम prefix की तरह लगाते हैं जैसे methyl हो गए या फिर halogen हो गए या amino हो गए उनको हम prefix की तरह यूज करते हैं लेकिन जो main functional group होते हैं उनको हम suffix की तरह यानि की नाम के end में जोड के लगाते हैं तो आपको जो main point है वो याद रखना है कि functional group क्या है और जो इसमें alcohol में या eldehyde में किसमें कौन सा suffix लगाया जा रहा है नाम के end में वो याद रखना है ठीक है तो ये कुछ example मैंने बता दिये हैं तो और भी आप practice करिएगा तो और भी clear हो जाएगा तो ये alcohol का नाम करण था इसके बाद eldehyde का nomenclature तो eldehyde के लिए भी आपको ध्यान होगा functional group जो है functional group ज़रूर याद रखने हैं तो bond लगा कि CHO इस तरीके से भी लगा हो सकता है या फिर C double one O and H तो ये बताने से पहले मैं आपको एक चीज और बता देती हूं कि जितने भी functional group है जिन में भी carbon atom आता है तो जब हम chain को count करते हैं तो हम इस carbon atom के को भी count करते हैं मतलब जिन भी functional group में क्रियात्मक समूहों में carbon atom आ रहा है तो उस carbon atom को भी हम chain के साथ में count करते हैं तो यहाँ पे functional group है CHO और इनका जो suffix है वो अल होता है अल यानि इनका नाम जो है इथेनल, ब्यूटेनल, प्रोपेनल इस तरीके से इनका नाम हो जाता है यानि यह आयू-पी-ए-सी नाम जो है इनका आयू-पी-ए-सी नेम जो है वो एल के नल हो जाता है जैसे alcohol में एल के नॉल हो जाता है तो इनका यहाँ पे नाम जो है एल के नल हो जाता है और इनका जो general formula है general formula वो Cn H2n plus 1 Cho होता है तो इसमें भी आपको example बता देती हूँ कि example for example दिया हुआ है CH3 CH2 CHO तो यहाँ पे आपने देखा कि CHO लगा हुआ है यानि कि यह aldehyde group है तो aldehyde group है अब यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि carbon chain हमेशा जो है जो aldehyde है carbox लिए इन में समें ही carbon atom जिस भी group में आते हैं उस carbon को भी हम chain के साथ में count करते हैं तो यानि कि यह 1 2 3 carbon atom की chain हो गई तो इसका नाम क्या हो जाएगा propanol क्योंकि aldehyde group लगा हुआ है या फिर हम इसको 1 propanol भी बोल सकते हैं या फिर हम propane 1 अल भी बोल सकते हैं इसी तरीके से माल लिया example दिया हुआ है CHO CH2 CH2 CHO तो यहाँ पर देख रहे हैं 4 carbon atom की chain हो गई यह 1,2,3,4 तो किदर से भी count करें बात एक ही है 1,2,3,4 तो इसका नाम क्या हो जाएगा butane 1, 1,4 डाई अल butane 1,4 डाई अल इसका नाम हो जाएगा इसी तरीके से जैसे यहाँ पर दिये हुएं CHO ग्रूप इन ग्रूप को हम अगर ओपन करके भी लिख सकते हैं जैसे लिखा हुआ है यह तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि open करके भी लिख के आ सकता है structure तो आपको ध्यान रखना है कि carbon यहाँ पर देख रहे हैं कि CHO ही लिखा हुआ है लेकिन अगर यहाँ पर hydrogen की जगे OH लिखा होता तो वह कार्वाक्स लिख ग्रूप हो जाता तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है कार्वाक्स लिख में और LD हाइड में LD ग्रूप जो है वो CHO होता है और कार्वाक्स लिख ग्रूप COOH होता है तो यहाँ पर भी आप counting इदर से करें या इदर से करें बाते कि यह 1,2,3,4,5 carbon की chain होगी यानि कि इसका नाम क्या हो जाएगा यह इसका नाम हो जाएगा तो यह एक्जामपल थे एक दो एक्जामपल और भी बता देती हूँ मैं आपको CS2 CS2 CS3 अब आप देखरें कि यह जो है इदर से लगा हूँ है LDI जिदर से LDI ग्रूप लगा होगा मतलब अगर अकेला LDI ग्रूप लगा हूँ है तो जिदर भी लगा होगा तो हम उदर से ही काउंटिंग करेंगे तो 12345 तो पांच कार्बन चिन वाला यह हाइड्रो कार्बन है तो इसका नाम हो जाएगा सबसे पहले इनके पेरेंट का नाम लिखेंगे पेंटेन लास्ट की E नहीं लिखेंगे पेंटेन पेंटेन नल भी लिख सकते हैं इसको या फिर हम पेंटेन वन अल भी लिख सकते हैं तो आपको पोजीशन देखके वहीं पे ग्रूप लगा के बताना होगा तो आपको यह एल्डिहाइड और अलकोल अभी तो यह सिंपल सिंपल सिर्फ एक ही एक ग्रूप बाले अभी आपको एक्जामपल बता रहे हैं जब मिक्सिंग वाले ग्रू क्लियर समझ में आ जाएगा तो अभी तो एक एक ग्रूप के नोमेंक्लेचर में बता रहे हूं तो क्लियर हो गया होंगे मेरे ख्याल से टॉपिक थैंक्यू फर वाचिंग डिस वीडियो